वेलकम टू माई चैनल आलने जीस पाइजवाकर यहाँ देखेंगे और यह आपका पूरा टूटल जो है यूजी सी नेट जी आरफ ए टीजी टी पीजी टी जनरल स्टडीज के परपस से भी काफ इंपोर्टेंट होगा और यह आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चै के अलावा देखिए यहाँ पर अप्लिकेशन भी आपनों के लिए जिसे आप डाउनलूट करके यहाँ पर आपका एम सी क्यू प्रक्टिस में भी है जो आपका टूटल आई थिंक टिन से यहाँ पर आपका फ्री में अबलेबल कराए गया है जो पूरा आनलाइन एक्जाम की तरह ही चलता है तो आप इसको डाउनलूट करके यहाँ पर और भी डेर सारे टेस्ट स्रीज हैं कोर्से अब लेबल है चाहिए आप असिस्टेंट प्रोफेसर की कोर्से की बात कर रहे है या या यूजी सीनर्ट या आप टीजीटी पीजी की सभी कोर्से के साथ वहाँ है तो चली यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं चुकि आप लोगा एक्जाम भी बहुत ही नजदीक है यह पूरा जागरफिया पिंडिया का जो मस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है और इसको हम लोग डिटेल्ड में भी साल्व करेंगे तो यहां पर कोशिस यह रहेगी इस पूरे वीडियो में 100 MCQ साल्व करने का चली पहला यहां पर प्रस्ण आपका दिया गया है इसमें देखिए एक साथ दो दो यहां पर अमलूप करते चलेंगे पहला दिया है कि निमलिकित में से निमलिकित परवसरणियों का उत्तर से दक्षण क्रम में ब्यवस्तित और सही कूट का चैन कीजिए यानि कि आपको जो ऑप्षन दिया गया है इन पहाडियों को आपको व्यवस्तित करना है उत्तर से दक्षण में और यह प्रस्ण हर बार आपकी परिक्षाओं में पूछा जाता है चाहे आप टीजीटी, पीजीटी, यूजीसी, नेट जियार प्यापका असिस्टन प्रोफेसर हो गया है, जीएस में भी आपका यह पूछा जाता है, जैसे कि यह दिया गया है धौला दर लदाक है, पीर पंजाल है, जासकर है, तो सबसे उपर आप आएंगे, यहां पर कौन सा है, यह आपका होता है, कराकोरम, उसके बाद आपका है, कराकोरम के बाद यहां पर आजाता है, जासकर है, फिर आपका है, पीर पंजाल है, और इसके बाद आपका धौला धर है, और धौला धर के बाद जो आपका आता है, यह सिवाली क्रेंज है, यह लेसर हिमालिया भी आप इसे कह सकते हैं, जासकर के बाद यहां से आपका सुर सिवालिक हिमालय है यहां पे आपका इसके नीचे ग्रिटर के नीचे यहां पे आपका क्या है मिडल हिमालय है यह आपका वर्टिकल डिस्टिव्यूशन है हिमालय का यानि हिमालय का जब आपसे अनुदैर्द वर्गी करन पूछे ठीक है तो आप क्या बताएंगे यह आपका महान हिमाला है, मद्ध हिमाला है, ठीक है, क्या क्या है, महान हिमाला है, फिर आपका मद्ध है, फिर आपका कौन सा हो गया, मद्ध है लगू कहते हैं, फिर उसके बाद सबसे नीचे आपका है सिवालिक हिमालिया, सिवालिक के बाद ही आपका ये तराई भावर का मैदान, ये में ही चूंतीเ Sophie 2 struggle को सबाद क्लिएर प्रांकर ने काdoo जाएका के स्वारिक प्रucken के सब्सेके और क्कndपया प्रोस्ट करहлох है। Sumatra कईernesset YEAHSब माइं चैक के मुलने का हैं दूसरा प्राइच करताएगर है दोड़ा बिट्टा है, त्रिसूल है, माउंट आबू है, मरकंटक है, ठीक है, और यहां पे दिया गया है कि इनको मिलान करना आपको, और यह कहां कि पहाड़ियां है, यह किसकी सबसे मोची चोटियां है, ठीक है, यहां आप देखें, दोड़ा बिट्टा किसकी सबसे मोची चोटी है नेलगिरी की और नेलगिरी जो है यह जंग्सन का आ जाता है किसका वेस्टर्न घाट और इस्टर्न घाट का यानि पस्चमी घाट और पूरभी घाट का जंसन जो है ये कौन सा है या आपका निलगीरी है निलगीरी पहला जो अव्यारने भी है जो विसविराशत सूची में भी सामिल के आ गया था ठीक है और ये आपका किन-किन राज्यों के वाच्जियों के बाडर पे है करनाटक भी आख है तमिल नाडु एक एक केरल है फिक है कि अजिए है कि इनों के बार्डर पिए पढ़ता है कि सबसे उंची चोटी है डूड़ा बिट्ट अब देखिए नेक्स्ट है त्रिसूल माले परवत है और हिमाले परवत में यहां सबसे नीचे मेन систем किस से रेलेट करता हूँ पहुछ ने लीडिक अले लेकिन इलिए केमाले परवत से रेलेट करता हम예 और खोड़त करता चय रेलेट करता है पहल पूरे क्षी की नंबर बन पर माउंटी आली परवत में शिखर यह माउंट में गुरू सिखर ह 설is के 17 सो 22 में है यह यहateursan आबू में ही पड़ता है यह अरावली रेंजकाई ब fund कैस फिंद के इसके बाद देखें अमर कंटक है तो तो इसमें आप मैच कराईए आपका A का हो गया 2 B का हो गया 1 C का हो गया 4 D का हो गया 3 यानि यह आप सुने यह पे आपका क्या होगा राइट हो जायादा प्राइदी भारत के पूरभी पठार भॉमया कारिका का प्रदेश-प्रभisa जो आपका प्धार प्रीति भारत का हिस्सा है बुंदेलखंड उचभों में बिंदेकागार चेत गड़जात पाड़ियां नर्मदागाटी ठीक है तो कह रहा है कि प्राधीपी भारत के पूर्वी पठार भॉम्याक कारिका प्रदेश का भाग है ठीक है तो थार्ड नंबर का जो आपका यहां पर राइट आंसर हो राइट हो जाएगे घड़जाद पाड़ियां जो है इसका यह पार्ट है और महदेव पाड़ियन किसका अंग है कि महदेव पाड़ियां यह आपका जो है सत्पुडा का है पाश्मी घाट का पूर्वी घाट तो फिप्थ नमबर में जो आपका यहांपे इंशन किया गया है इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं तो आपको और त्थीमर दिखने लगेगा कि इसीए यहां पर दिखेया है इसमें आपका धूप गड़ जो दिया गया है इसमें C option नहीं दिख रहा है, यह 4th option यहां से हम लिख लेते हैं, ठीक है, 2, 1, 4, 3, यहां पर आपका add कर देंगे, 5th number में last में, 2, 1, 4, 3, यह D option है, ठीक है, अब यहां से आपका उसानी होगी, दूबगड जो है, यह महादियोग पाड़ी, और यहां पर आपका comet, comet जो है किसका हिस्सा है, हिमाले का माउंट आबू, आपका यह रावली का होगी है, महाबाले स्वर, सहयाद्री पाड़ियों का, यानि D का 3 है, और C का 4 है, ठीक है, तो इसमें आपका right answer हो जाएगा, D option, 5 नमबर में, और यहां पर आजाएए, 6 नमबर, इसको भी हमने जूम कर दिया है, 6 नमबर में दिया है कि कौन सी एक लद्दाक और जासकर परोस्रिणियों के बीज बाती है, नदी, ठीक है, चिनाब है, सिंदु है, जेलम है, और सतलज है, इसमें जो आपका right है, यह जाती है, जम्मो कस्मीर स्री नगर, जम्मो स्री नगर राजमार का जवाहर सुरंग जो है, यहां पर, यह किस सुरंग में जवाहर सुरंग, जवाहर सुरंग जो आपका है, यह पीर पंजाल सुरंग में है, इसको थोड़ा स्पीड अमलुक दिखेंगे, क्योंकि सव प्रस जरूर आप देख लिजेगा दर्रों में आपका जम्मू का अलग देखिएगा लदाक का जो दर्रा है उसको अलग देखिएगा क्यों कि आपका UGC Net में मिलाने के लिए के लिए देगा एजाम में यह जरूर देख लिजेगा बारत के जो अलमुख्य, दीप का perception नातरम है ना आप्षण 10 नमबर आई चेत्रफल कि तरिस्टे भारत की राजियों का सही क्रम क्या है राजस्थान एक यू पी है अंध्र जवाय जो हो जाएगा राजस्थान नंबर उन पे dipping पर महारास्त के बाद एक लिकरे कि अधार बावसूत बेदी आपको लगता है कहीं डाउट है तो निशी तोर पर आप कमेंट कर सकते हैं ठीक है एक बार आप चिक करके तब कमेंट करिएगा और जो भी आपके डाउट सोंगे वो कमेंट में भी क्लियर कर दिये जाएंगे अरब सागर में इस्तित भारती दीपों के सबसे महतकों विशेष्टा क्या है और देखे यहाँ पे जो दीप है एक आपका यह हो गया अरब सागर यहाँ पे दीप है और यह आपका बंगाल की खाड़ी वाला दीप हो गया अंडमानी गोबारे का दीप समोग तो पूछ रहा है कि यह जो है प्रवाल निर्मिद मुंगा दीप है ठीक है डे आपसन यहाँ पे सी आपसन राइट हो जाएगा अरब सागर के जो दीप है बारत में सबसे लंबी तट्रेखा काउंसी है गुजरात वाली केरल की उडिशा किया महाराज की तट्रेखा पर टूटल नव इसके अलामा यहाँ पर अंडमान निको बार होता तो वह आपका इससे ज्यादा है ठीक है ठीक है द्यान रखेगा तीरा नंबर में आ जाईए अधोल लिखित पहाड़ियां भारत के विभिन भागों में इस्तित है नीचे दिए कोट से हिमालय से उनके दक्षिण की और द दक्षिण की और यानि हिमालय आपका जो है यहाँ पर इसे दक्षिण में आपको यह आपका चूच करना है थार्टीन नंबर का जो दिया गया है ठीक है तीसको और जूम आउट कर देते हैं यहाँ पर आपका चारों दिख जाएगा यहाँ पर मैं लिख भी दे रहा हूँ आपका क्लिएर हो जाया C आपसन में आप विंसन किया गया 4423 है अब यहाँ पर आपस लूख सालु करते रहे है अब देखे है यहाँ आपका उत्तर से दक्षिण यहाँ पर आपको देखना है यानि दक्षिण की यूर दारिट यही hop उत्तर से दक्षयन। अन्नमलाई है राज महल है महदेव है मीजो पाडियां यदि आप यहां पे आ जाएगे है इसको ड्रा कर दे रहे हैं बस एक आपको समझने के लिए हैं तो थीक्स अब अन्नमलाई यहां पे थे राज महल पाडियां महादेव पाड़ियां यहां पे हैं मीजो हिल्स यहां पे हैं ठीक है मीजोरम में यह आपका त्रिपुरा मीजोरम में यह मड़ी पूर है यहां पे आपका मीजो पाड़ियां अब यहां से कह रहा है कि दक्षिन की ओर कौन सा करम सही होगा ठीक है तो यहां पर दक्षिन की ओर देखेंगे तो राज महल का आ जाएगा सबसे पहले ठीक है राज महल के जैसे आप नीचे आएंगे ठीक है राज महल के जैसे नीचे आएंगे तो आपका जो देखने को मिलेगा यह आपका यह वाला रेंज आजाएगा क्योंकि महादेव यहां पर यह सब पुड़ा वाला रेंज हो जाता है ठीक है यहां पर आपका आजाएगा मीजों की पाड़ियां हिसाब से उसके बाद जो आता है आपका महादेव की पाड़ियां और सबसे लास्ट में आपका अन्ना मलाई किया जाएगा ठीक है तिसे आप से टू फोर थ्री वन थर्ड आपसन आपका यहां पर राइट हो जाएगा चले नेक्स टाते हैं यहां पर ओटीन्थ नंबर पर है ठीक है चोधा नंबर में देखिए यहा मुखी क्रिया द्वारा करेस चाहर जो दक्कन का प्रयां यहां पर यह पुरा यह धक्कन कह आ दकन ट्रायफ है यह क्रिटेस्या जोला मुखी टाइम पिरियड में इसका निर्माण हुआ था ठीक है पोर्ट ब्लेयर की बात कर रहा थी आपका उत्री अंडवान में मिडल अंडवान में साउथ में या फिर लिटिन अंडवान में तो अंडवान निकोबार का भी डिटेल हमने आपको कराया है तो यहां पी आपका जो पूर्ट ब्लेयर है साउथ अंडवान में है और सोला नंबर देखिए कि कौन सा भारत की सीमा में स्तितिक मात्र सक्क्री है जो आला मुखी दो चीज़े हमने अभी शुरुवात में आपको बताया नरकुंडम और बैरन दो जो सकते हैं लेकिन अभी उद्धगार नहीं हुआ है इसमें और यह टूटल जो है आपका पूरा साउथ हिस्या का एक मात्र सक्क्री जो आला मुखी में से एक हैं सूला का यानि 16 का आपका हो जाएगा वी आपसर 17 देखिए निमन में से कौन सी नदी विभरंस गाटी से ओके बैती है कावेरिय गंगा यमुना है दामूदर ठीक है अब अक्सर आपनी यह किवल पड़ा है नर्मदा और ताफी दू आपने पड़ा होगा नर्मदा और ताप्ती यह ब्रंस गाटी की बैने वाली नदियां लेकिन ब्रंस गाटी में आपका दामूदर नदी भी प्रव उनका नोर्स आप देखिएगा सोन नदी मिलेगा तो आप इसको बोल जाएगा सोन नदी नहीं है दामोदर नर्मदा और तापी यह तीनों नदियां यहां पर प्रवाइट होती है ठीक है ब्रंज गाटी में यह ध्यान रखेगा इसलिए यह option आपको प्रवाइट कराएगा ह निमले खित में स्कौ Towns आये क्यों सरी नशने नहीं है कि यह तो हमेर्बल्गाह होती है ठीक है जो कशंबर अनसर हो जाएगा कोदवार नहीं है और अग्ला देखेगए यह आप दिया गया है किकौ काउन साय हे एक भारत के सबसे ढक्ष्णी अस्थान को इंगित करता कन्या कुमारी है नगर कोई ले इंद्रा पॉइंट है या रामिश्वराम है ठीक है तिसमें जो 19 का राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा इंद्रा पॉइंट अभी यहां पर यही देखे समझने वाली बात है देगा भारत का सबसे दक्षिर् भारत का तो आप क्या लगाएंगे आक में उनके इंद्रा पॉइंट या इंद्रा खोल नेक्स्ट है यहां पर कि कौन सा दर्रा सिक्किम में इस्तित है यहां पर देखें लाचला जो लिखा यह बाढ़ा लाचला है ठीक है और यह ठंगला है जो जिला है नाथुला है तो यह सही है और कारण दिया कि इसका आधार आरकियय वेरा निर्मित के द्वार निर्मित नौ essayer की नहीं में उसका निर्माद हूआ है तरसरी काल में इसका निर्माद हुआ है इस में दिया गया नापांर these नमा की आपका घर्था ठीक है जो तेंगे आउसादीओं के दो आजर और यहां पर जो आपका दिया है कि आधार इसका आर्कियन सैलों के दौर निर्मित है तो यहां पर जो आपका हो जाएगा यह आपका राइट है यह आपका रांग है और गलत है अगला देखे निम्नांकित में से किस राज की तट्रेखा सबसे लंबी है अंद्रा है महारास्ट तमिलनाट गुजरात है तो इसमें कुछ नहीं देखना आपको ठीक है गुजरात है कस्मीर घाटी एक प्रकार है किसका विवरतनिक घाटी का या परदन जन घाटी का अग्यां लगू इमाले का एक भाग है ठीक है कैला सेडी लद्धाक कारकूरm और महाभारश निया तो लगू इमाले हैनě कि आपका जो मिडलीमाले आप के मिडलीमाले का कॉम सा पार्ट है ट्वट पॉर में देखिए लद्दाक स्रेड़ी है लद्दाक आपका ये पार हिमाले का है करास्कुरम लद्दाक जी है ठीक है ये दोनों कैलाज भी आपका पार हिमाले का है जो महाभार स्रेड़ी है ये आपका मिडल हिमाले में आ जाएगा टिन डिगरी जो चैनल है ये किसको अलग करता है लच्छद यह लगों अंडमान को कार्णी को बार से अलग करता है और 26 में हम लोग देखते हैं मैच कराना है सूची एक और सूची दो को बनियाल दर्रा रोतांग नातुला और बमडिला नातुला आपका सिक्किम में हो गया ठीक है 26 में देखिए और बनियाल आपका जम्मुकस में रोतांग नात चल में बमडिला नात चल में तो एक दो तीन चार यह आपका हो जाएगा आप्शम भी यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट आजाएए भारत की सबसे लंबी सीमा किसकी है चीन के साथ है पाकिस्तान में अमार यह बंगला देश तो सबसे लंबी सीमा आपका यह बंगला देश के है हिमाले का जो अग्रवडंस है ठीक है Front Fald जो हिमालय का हिमालय Front Fald जो है यह किसको पृधक करता है यानि किसको अलग करता है महान हिमालय और लगू को सिवालिक लगू को सिवालिक भारत का उतरी मैदान या उपरोप्त मेशे कुई नहीं ठीक है 28 में देखिए 28 का जो राइट आंसर हो जायेगा सिवालिक और उत्तर के भारत के उत्तरी मैदान को ये क्या करते हैं अलग करते हैं जो HFF है ठीक है यानि कि हिमालय का जो फ्रंट फाल्ट है यानि कि अग्रब्रंस है अगला देखें 29 में भारत का उत्तरी मैदान किसकी देन है हिमालय के उत्थान के परणाम सरूप बना हिमाल जो हिमालाई नदियां थी इनके आउच्छेपों से निर्मिती मैदान जो ही आपका है ठीक है अगला देखे मिसमी पहाड़ियां जो एक इस राज में है असा माय और अंचल नागलेंड जमू कस्मीर ठीक है तिसमी जो आपका राइट आंसर हो जायेगा मिसमी किसमी ठीक है य कह रहा है कि जो भ्रंजगाटी के जो विपरीद दिसाओं में प्रवाइद होती है तो वो नदियां काउंसी है इसमें देखे आपका भ्रंजगाटी इधर से होके जाती है यहां पर आपका यहां से आपका भ्रंजगाटी में नर्मदा बहती है ठीक है लेकिन इसके विपर कि दोड़ा बिट्टा या नाई मुडी ठीक है तो 32 में जो राइट आंसर आपका हो जाए कि दक्षड की जो उची चोटी या नाई मुडी है डोड़ा बिट्टा से भी उची है छोटा नापकुर पठार की सबसे उची चोटी कौन सी है धूबगड़ है पंचमड़ी है पार इल्मार की अब इस धर्रे से ऊकर गुजरता पाल घाट भोर घाट और थाल घाट यह तीन्य दर्रे जोई ऑफतर भारत के और यह पाश्मी घाट की दर्रे है ठाल घाट भोर घाट पाल घाट यह सभी जो ड़र्रण EPA की पास है तो यह पूछरा कि मुंबई से कोलका ता जो को रेल वे लाइन जाती है यह किस दर्रे से उके जाती है अंडमान को नीको भार से जो अलग करने वाली जल्रासी है उसका क्या नाम है मैं तीके नमान को नीकोबारह से जो अलग करती मननार की खाडी है नहीं अंडमान साघर है 10 डिगरी चैनल है यह 11 डिगरी चैनल है थीकले तो अंडमान को नीकोबार से जो अलग सभी है ठीक है इसमें राइट आंसर हो जाएगा पुलीकद Гृल का एंग्जामपल की जो प्राचींतम प्राव सिर्णखला कौन सत्कुला अरावली ठीक है तो इसमें जो रावली प्रवसिरंखला lu वर्तमान मियावसिस्ट रूप में है लेकिन ये प्रिकेम्रे निराकी ही है और ये आपका पुर्विश्व का पुर्थाम वलित परवत भी था ठीक है उत्वपत्ति की दिर्शी से यह देम लोग बात करें तो पहला वलित परवत भी अरावली ही था लेकिन वर्तमान में यह उसिस्ट रूप में है ठीक है और यही आपका सबसे प्राचिंतम परवस रिंखलाओं में स से भी एक है बावगोलिक विस्तार के अंसार विस्ट में भारत की जो इस्तिती है तो यह कह रहा है कि किस नंबर पर यह टूटल एरिया का जो वर्ड का है यह 2.4 परसंट लेता है ठीक है यह साथ में नंबर पर है और इसके लिए आपको एक फर्मूला यहां पर याद करना रक्व भाई ठीक है यह आपका आर से हो जाएगा रसिया हो जाएगा ठीक है यह चाइना कनाडा यह आपका यूएस से ब्राजील अस्टेलिया और इंडिया ठीक है तो साथ में नंबर पर यह करम देख लीजिएगा कौन सा एक परवत नहीं है महाबाल इस्तुर परवत है क इसमें जो गल्ष रुप्पा है यह मात्मा गांधी यह आपका जल्पृपात है और सभी क्या यहां परवत है भारत की वास्तविक प्राचीनतम मोड़दार परवस्रणी कौन सी है हिमाला है सत्पुडा निलगरी यह आरावली ठीक है तो यह अभी आमने उपर ही आपको ब इसमें राइड आंसर आपका हो जाएगा ब्रंजगाटी कौन सा एक भारत का ऐसा राज्य है जहां दूसरी सबसे लंबी समुद्विक ट्रेखा है महारास तमिलनाड करनाटा के अंदरप्रदेश ठीक है इसमें राइड आंसर हो जाएगा आपका अंदरप्रदेश से नेक्स्ट आ जाएए यहां परवत सिखर है फोटी फोर में परवत सिखर है और परवत माला यह मैच कराना डूड़ा बिट्टा देखिए फिर आपका आगया अरावली से है नंदा देवी आपका यह हिमालय के अंतरगत आ जाएगा हिमालय यानी की उत्तराखंड में है अमर कंटक मैकाल स्रेणी का गुरू सिखर यह अरावली की है ठीक है माउंट आबू में गुरू सिखर 1722 मीटर उची है इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी आप्शन चले नेक्स्ट आ जाएए फोट्टी फाइफ में पंबन जो द्व प्रिज भी आपने पड़ा होगा ठीक है तो भारत और श्रिलंगा के बीच यह आपका है और नेक्स्ट आ जाएए यहाँ पर इमाले की तलेटी के जलोड पंकों के क्या बोला जाता है खादर बांगर बैड लेंड या भावर ठीक है तो जलोड पंक को यहाँ पर भावर बोलते हैं भावर के बाद फिर आपका तराई आता है ठीक है यह करम ध्यान रखिएगा और भावर में क्या होती है नदिया जो धिखते आगे आपके आपका रूप्त हो जाती आपकर रूम प्त्र हो जाते हैं क्योंकि आपको प स्टमीय घांट शाएधरि करें सब्सक्राय बान जो पर कि धुच्विछ चालं हो तुकल न की तो कुलशा साधव या डूरी सनक्विटी है तो यह अनाई मुड़ी पूरे पस्चमी घाट की है सबसे उंची में आ जाएगा सिंदो नदी की सबसे बड़ी सायक कोंसी चिनाब राभी ब्यास या सतलज तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा सतलज इसकी लंबी सायक नदी है धूबगड जो चोटी है सत्पुड़ा की है 49 में कथन दिया गया है कि हिमालाई नदियां जिन परव स्रिंखलाओं से में से होके बहती हैं उनसे ज्यादा यह पुरानी है ठीक है पहला तो राइट है दूसरा देखे से लिए इन्हें पूरवरती नदियां कहीं जाती है क्योंकि यह अनुसरण भी उन श्रिंखलाओं का करती हैं ढालों का अनुसरण भी करते हैं और इनकी उत्पत्ति उन परवर्च्योटियों की युद्पत्ति से पहले ही होई होती हिमाले नदियां गयरी और तीक शडवाई काएं काटती है ठीक है यह आपका राइट है तो यह आपका सही ब्याक्या भी कर रहा है संगी मोड किस एक का विलक्षन है यानि संगी मोड जो है हिमाले रावली सत्पुड़ा या बिन दे तो राइट आंसर हो जाएगा हिमाले में यह मोड होते हैं और आगे देखे दिया गया यह हिमाले का जो मोड यहाप देखिया आपका एक मोड है और अंचल प्रदेस वाल पर्या और नहीं प्रदेसकों में से कौं सा आमलो वर्षा होने का प्रमुकारक है CO2 यानि कार्वन डाय आकसाइड हैड्रोजन पर आकसाइड कार्वन मो अकसाइड या सल्फर डाय अकसाइड ठीक है तो अमलो वर्षा के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार का उन्स प्रदूशन का नीपली गटना जल प्रदूशन का तो मीनी माटा यह पारा से होता है और यह जल में जो पारा की मात्रा बढ़ जाती है तो उसकी वज़ा से होता है अगला देखें लेटिराइट में लोह और इल्मिनियम के आकसाइट की यानि लेटिराइट जो मिर्दा है उसमें कहरा है कि आईरन यानि लोहा और इल्मिनियम के आकसाइट की मातरा यहां पे होती है 54 में देखिए ठीक है तो इसमें दोनों के आकसाइट की मातरा नहीं होती है बलकि यहां पर आयरन की मातरा कुछ होती है लैटेराइट में इसी कारण यह बड़ा सा लाल कलर देते हैं आदर उस नकड़िवंदी छेत्र में जहां रासाइनी का पोच्छेन और निक्छालन अत् जहता है तेंप्रेक्रीचर कि वर्सा यानि रेनफाल की वज़े क्जह से क्या होता यहां पर निकछालन की क्रियाएं होती है और इस hebben केवल भी आपका यहीं पर हो जाएगा आनि दूसरा वाला चलिए 55 में देखे जिवास मिदनों की बड़ती खपत वाइ मंडल में किस गैस की मात्रा में बृद्धी के लिए उत्तरदाई है नाइटोजन की बृद्धी के लिए कारबन डाई आकसाइट की आरगन की या उजून की ठीक है तो जो आपका जिवास मिदन है इससे मैक्समुम आपका CO2 की मात्रा यहाँ पे निकलती है बृमंडली तापन का निमलिकित में से कौन सा मुखिकाड़ है या नि जो ग्लोबल वार्मिंग होती है उसका में रिजन क्या है यह सियो टू है जो आपका ग्लोबल वार्मिंग उसका में फैक्टर क्या होता है यह सियो टू पी मात्रा बढ़ना आप से प्रस्ण में पूछेगा तो आप एक लिखाईएगा ठीक है तो में जैसे कारण यह भी मेथीन सी एपसी नाइट्रूजन अक्साइड कार्बन मोनो अक्साइड के सभी कारण है लेकिन सबसे महत्तपूर्ण जो है आपका यह कार्बन डाय अक्साइड है तो यहाँ प्रस्ण में इसलिए पूछा है मुख के कारण कोन सा है ठीक है नेक्स्ट आजाईए और यहाँ आप देखे जो भी बैचे चल रहे हैं यदि आप उससे जुणना चाह रहे हैं तो उपर यहाँ पर आपका नंबर मिंसन किया गया इसे आप वाट्सप कर सकते हैं नेक्स्ट यदि आप तो है यंब्ति च None इंट प्रसितीयों में विक्सित होती है आदर ऊष्नआ सीत वाइट मिर्दा होकी है यह भी PB- Stroup द्शागरिय है है एक यहां पर निक्षालन जादा वहां पर लैटे रायंट मिरुदा होगी यहां कैसे होगा क्योंकि यहां पर रिनफाल भी ठाख और temperature भी ठीक ठाख हो, तो यह आपका कहां पर equatorial wealth में होता है, याद रहो रुष्ण, एरिया में ठीक है, 58 में देखिए कौन सा gas उजून परत के छर्ण हे तो सबसे जादा उत्तरदाई है, CO2, CS4, methane, chlorine या फिर sulfur dioxide, ठीक है, तो 58 का जो right answer हो जाएगा, यह chlorine सबसे जादा उजू मालेकूल, 1300 मालेकूल लगवग उत्री के बराबर होता है, यानि कि CS4 यानि मेथेन जो है, यह ओजून डिपलेशन की बात करें, तो यहाँ पर यदि इसका एक मालेकूल जाएगा, वो लगवग तेरह सो से अधिक ओजून के मालेकूल को डिपलेट करेगा, लेकिन मेथेन क इसका निसकर्शन होता नहीं है, जबकि यह कहां से सड़ी गले अस्तानों से होता है, धान के खेत हो गए है, या कूडे करकट वाले जो प्लेसेज होते है, वहां से आपका मेथेन गैस मैक्समूम उसका सेक्रिशन होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रभावसाली होती या आपका क्लोरीन है, ठीक है, यह आप ध्यान रखेगा, एक्जाम में आपका ऐसे पूछेगा, उत्तर दाई तो कार्बन डाय अक्साइड भी है, मेथेन भी है, सल्फर डाय अक्साइड भी है, लेकिन सबसे ज़्यादा पूछ रहा है, तो आपका क्लोरीन हो जाएगा, 1997 1997 में जो Keto Protocol पारित किया गया ठीक है इसका मेन जो देश किसके रोक्ताम के लिए था ओजोन डिपलेशन का मरुस्तली करण का निर्बनी करण का या ग्लोबल वार्विंग का ठीक है तो Keto Protocol जो हुआ यह आपका ओजोन डिपलेशन यानि ओजोन डिपलेशन के लिए इसका यूज किया गया था या फिर मरुस्तली करण के लिए किया गया था या निर्बनी करण के लिए किया ग्लोबल वार्विंग के लिए इसमें देखे ओधरी की बात जो हुआ था यह मोंट्रियाल प्रोटोकाल में हु कि आपको ग्लोबल वार्मिंग की थी इसमें राइट आंसर डी हो जाएगा यदि यह आफ्टन में नहीं रहता तो एक हद तक आप ओजोन डिपलेशन को कह सकते हैं क्योंकि जो ग्लोबल वार्मिंग के इलिमेंट्स थे जिसको कम करने से वह आपका ओजोन डिपलेशन भी उससे कम होगा शिक्स्टी नंबर में निम्नांकित में से किसमें एजिंडा 21 पारित हुआ पर्थम प्रित्वी सिखर सम्मेलन में या फस्ट आर्थ सम्मिट में या सस्टनेबल जो डिवलेप्मेंट का सम् मंट्रियाल प्रोटोकाल या क्योटो प्रोटोकाल में इसमें जो आपका पर्थम प्रित्वी सम्मेलन हुआ था वहां पर आपका एजिंडा 21 की बाद की गई थी जो आपका सतत्विकास से रिलेट करता है 61 में देखिए निम्नांकित में से कौन भूमंडली उस्मन में जाएगा सलफर डायकसाईड जो है यह आपका ग्लूबल वार्मिंग में उतना मात्कॉर्ण योगदान नहीं दे देंगे जबकि आपका नाइटोजन के जो आकसाइड है यह आपका नाइटोजन के आकसाइड हो गया सीएच कार्बन डायकसाइड यह बही होता है लेकिन सल पूछा जाता है जो ब्रिक्ष हैं यानि किस जलवायू के ये ब्रिक्ष हैं ये आपसे परिक्षाओं में पूछा जाता है और यहां से एक प्रस्णाप का हर इज़ाम में आता चाहिए आप असे चन्त परिसर की बात करें UGC NET, TGT, PGT में तो एक प्रस्णाप का ये सियोर रहता है कि कई बार आपसे यहां पर पूछा टीक जो सागाउन का ब्रिक्ष है इसके बारे में पूछता है किस परकार की जलवायू का ब्रिक्ष है तो ये वोनी और मोगनी ये भी पूछा गया है किस जलवायू का ब्रिक् बहार बनो की यह विरिक्षा है और अगला देखे 63 में है कि निम्लिक्षीत में से कौन सा मिर्दा परदन की प्रक्रिया कुछ तीवर करता है समोचरे की मेर ठीक है सस्यावर्तन मिश्रित करसी या ढालान करसी कहरा है कि जो मिर्दा परदन है यह कहां पर मैक्समुम होगा ठीक क्या होगा कि अपका जो मृदा परदन है वो कम होगा क्योंकि यहाँ पर सीडीदार जो कृषियां आप DECKTAY पहालों पर तो यहां पर मेड़े बनादी जाते हैं उच्छी उच्छीए तो जो मिरदा पर्धन होका यह करते हैं ईके यहीम पर ही आपका क्या होता है jam जालों पे आप प्रसी करेंगे तिस्य क्या होगा ब्रदा परदन होगा ठीक है तो यहां पे आपका नदी घाटियों में जो कॉप मिट्टी है यह नदी घाटियों में पाई जाएगी और नेक्स्ट यहां पर देखिए 65 अभी टूटल आपका 35 और बचा है तो 65 में देखिए परिया और प्रदूशन के निमनांकित प्रभाव हो है परिया और प्रदूशन से क्या प्रभाव हो सकते हैं धरातल पर पहुंचने वाले सूर्खी प्रकास की महत्रा को यह कम करता है ठीक है यह आपका राइट होगा क्योंकि परिया और प्रदूशन से क्य और जो आपका यहां पर सन लाइट जो है आएगी उसको यह गैसे क्या करेंगे और इसकी वज़ास से क्या होगा धरातल पर प्रकास पहुंच रहा है इसकी मात्रा भी घटेगी आगे देखे कोहरे में बृद्धी होगी यह भी आपका राइट है वातावन के तापी गुणों को परिवर्तित कर देती है यह भी आपका राइट है ठीक है इसमें आपका फूर्थ आपसम सही हो जाएगा अगला देखे अमली वर्षा का मुखता कारण क्या होता है मेथेन और नाइट्रूजन अक्साइड का संकेंद्रन का संकेंद्रन या फिर नाइट्रूजन के आक्स और Sulfur Di Oxide इनका संकेंद्रण की वज़ा से यह आपका अमली वर्षा होती है क्योंकि यह S2O के साथ क्रिया करेंगे इसके वज़ा से यह बनेगा आपका S2O4 बनेगा और जो आपका अमली वर्षा का मेन यह फैक्टर के रूप में होता है यह आमसर भी मेंशन किया गया है अगला देखे 67 में भारत में पाए जाने वाले अधिकांस लवधा तो किस किस्म के होते हैं हेमेटाइट, मेगनेटाइट, लेमोनाइट या सीडेराइट एफ तो यह लौ ऐस के प्रकार हैं तो इसमें अपका जो भारत में हेहे हमेटाइट प्रकार का होता है नेपाल हिमालाय किसके मद्देश थी तब देखें यहां पर नदियों के मद्दी विभाजन दिया गया है अब यह इसे हम लोग कहते हैं हिमालाय का प्रादेशिक विभाजन या ओरिजिंटल डिस्टिबिशन आप हिमालाय ठीक है तो यहां से आपका जो बर्गी करण होता है यदि हम लोग यहां पर मैप की बात करें यहां पर आपका देखें यह आपका सिंदु हो गया सतलज हो गया ठीक है और यहां पर आपका तीस्ता नदी हो गई और यह काली नदी हो गई ठीक है यहां पर तीस्ता है सिक्किम के पास ठीक है तीस्ता यहां पर आपका जो है ब् नेपाल हिमाले हो जाएगा this आपका kun़ कुमाय्ओ आपका इमाले या उत्राखंड को या क स्मीर इमाले हो जाएगा तीस्थ परिए इसे हीं शथो जांतेκत नेपाल हिमालेस जो के बीछ है काली ओर तिस्था के भीछ है आपसन यहां पर आपका देखिए हड नंबर का यह आपका सही हो जाएगा C ठीक है 69 देखे कौन सा तट भारत के पश्मी तट का भाग नहीं है काठियावाड है कॉंकड है मालावार है या कूरू मंडल है ठीक है तो यहाँ पर देखे पश्मी तटो के अमलोग बात करें यहां पर काठिया वाल का जो तट यह गूजरात का हो गया कॉंकड है कोंकड जो तट है तर रेक है इसके ऊपर यहाँ पर आपका जो है यह उत्तरी सरकार है उत्तरी सरकार को भी कई पार्ट में डिवाइट किया जाता है, यहां पर आपका उडिशा के पास यह उत्कल तट कहते हैं, और यहां पर बंगाल में आपका बंग तट के नाम से जाना जाता है, ठीक, और तमिल नाड में यह आपका कोरो मंडल है, नेक्स्ट आ जाएए 70 दिया है कि दुरगापुर, राउरकेला, कुल्टी, लिलाई इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, यह कुल्टी जो है यह आपका हिंदुस्तान स्टील Limited से रिलेट नहीं करता है, जबकि दुरगापुर, राउरकेला और लिलाई यह लाउसीपात उद्ध्योग हिंदुस् का प्रसंद था UP PGT का इसमें दिया है कि मानो विकास रिपोर्ट दोजार बीस के अनुसार भारत के भारत का जो प्लेस है वो कौन सा प्लेस है आप देखिए दोजार बीस का जो रिपोर्ट था इसका जो इंडिया का प्लेस था 130 था लेकिन PGT में आपका जो सही आंसर दिया थ ठीक है और अभी जो आपका 2022 का डाटा है इसके एकॉर्डिंग जो है 132 है और यह देखे यहां पर हमने मेंसन कर दिया है यह डाटा रिलेज हुआ 10 माई 2023 को ठीक है यानि कि जो यह आपका दो प्लेस जो है यह आपका नीचे आ चुका है कौन सा वर्स अंतराष्टि जैविवित्ता वर्स घोसित किया गया था 2002 दो जारं दस, 2015 siitä 250 ठीक है यह आपका 2010 को जो जो है अंतराष्टि जैविवित्ता वर्स घोसित किया गया था अगला देखे मानो गदविद्यों को प्रत्यक्ष आलंबन परदान करने पुद्पन ग्रीन house gas की कुल मात्रा को क्या बोला जाता है मानो गद्विदियों को प्रत्यक्षा लंबन परदान करने में जो green house gas की कुल मात्रा होती है उसे क्या बोला जाता है carbon footprints, carbon प्रतक्रन, carbon आउसुसण या carbon dioxide का index ठीक है तो carbon footprints इसे का जाता है जो direct या indirect रूप से मानो गद्विदियों को प्रभावित करते है इसमें आपका कुल green house gas की मात्रा होती है ठीक है और ये आपका carbon जो credit होता है जो green house gas उस सरजन कम करने वाले राज़े है जैसे आपका हिमान चल हो गया जो ज़्यादा उस सरजन करने वाले राज़े है ठीक है उनमें ये carbon व्यापार भी जो होता है उसमें भी आपका यह चीज़ें होती है कि जब ये उनके credits को खरीद लेते हैं कि ये carbon व्यापार के अंतरगत भी आते हैं तो ये आप इसको ध्यान दखेगा अगला देखिए 74 में निमलिकित में से कौन सी पर्वती चोटी पूर्वी घाट में आउस्तित है पस्मी घाट और पूर्वी घाट की चोटी है इसमें देखिए आपका कहरा कौन सा इस्तित नहीं है सालेर है, सिंकराम है, सिंकराम गट्टा, मादुगुला कुंडा या गली कुंडा ठीक है, तो ये सालेर जो ये आपका पूर्वी घाट में आउस्तित नहीं है, ये सभी आपका है और इसमें काफी चूटियों के नाम आप पहली बार सुन रहे होंगे कह रहा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, अस्तनांतरन किरसी का नाम दिया गया और राजी का नाम ये ध्यान दखिएगा और इसमें वर्ड लेबल के भी डाटा आप देख लीजेगा जो भी समय चाहिए लदां की बात करें या पिन्ना की बात करें ठीक है जो अन्य किरसीयों के प्रकार है उसको जरूर आप देख लीजेए क्योंकि एक्जाम की पॉइंट अब भी से अपका मुश्ट इंपॉर्टेंट वो है असनांतरन किरसीयों के अलग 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 जो प्रकार है चाहिए मैक्सिको में हो गया है ठीक है ब्राजील में जिसी रूखा का जाता है यहां पर देखे दिया गया असनांतरन किरसी का नाम और राज्य मासा है पॉनम है जूम है पॉंडू है तो इसमें दिया है कि सुमेलित नहीं है पूनम जो केरल का राइट है जूम असम में है पूंडु ओडिशा का मासा जो है आपका इमान्चल प्रदेश की असनांतरन किसी का नाम नहीं है यही आपका सुमेलित नहीं है अगला देखे 76 में दिया गया है यह आपका सुमेलित करना है संद्चित वर्स और उनका छेत्र ठीक है सामुदायक रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व, रास्ति पार्क और बन जीव अब्यारन ठीक है यह नंबर दिया गया और संक्या यह वर्स 2021 का है अब देखे इसमें आ आपको एक PDF प्रवाइट कराया है जो इन्मार्मेंट जगरफी का यह नि परिया और भूबूल का आपने दो पार्ट आपको दिखाया है जिसमें पूरा यह 2021 का लेटेस्ट डेटा जो आया है उसमें वो पूरा अपडेट करके दिखाया गया है तो टोटल जो कमुनेटी र इसमें देखें सामुदाइग रिजर्व टूटल जो 46 हैं कंजर्वेशन रिजर्व के हमलोग बात करें 76 हैं नेशनल पार्क आपका 103 है और बनजीव अभियारण जो 544 है टूटल जिसाधार पे जो मैच हो जाएगा यह एक आपका 2 हो गया बी का आपका 4 हो गया सी का आपका जो है 1 हो गया डी का आपका 3 हो गया 2413 डी आप्शन यहां पर राइट हो जाएगा 77 में देखें दिया गया है कि निम्न मेंसे काउन भारती अर्थविवस्ता के विकास का मापदंड है तो जो इंडियन एकॉनमी है इसमें जो डिवलेप्मेंट है या इसका जो मापदंड है वो क्या है क्या इंडिकेट करता है कि भारत में जो अर्थविवस्ता है उसका विकास हुआ है खादियान क्या जब उत्पादन हो जाएगा उसमें ब्रिद्धी होगी तो क्या ये उत्पादन की मातरा का माप है या फिन निक्स्ट आ जाईए यहां पर में यदि फिर्द्धी होगी तो इसका मतलब इंडियन एकॉनमी में भी फिर्द्धी माने जाएगी ठीक है और इसी से आपका पूरा ये मापक किया जाता है भारत में सरवादिक क्रुमाइट का उत्पादक जो है कौन सराजि करता है 78 देखे करनाटक है उडिशा है महरास् वैसा की चेरी ब्लासम या चाय वर्षा ठीक है तिसी क्या बोला जाता है पस्चि मंगाल में जो मानसून के पहले वर्षा होती है इसे काल वैसा की का जाता है कमेंट में आप लोग बताएंगे बोड़ी चिली किसे कहते है चेरी व्लासम क्या है और जो चाय वर्षा ये तो आपBa septim विलालेय को सबूसांइग ये आपका राएट है , राउर केला जो लोईस्पास सकार है , ये हिंदुस्ताने इस्टेल लिम्टेड के नी अंत्रगापुर ये सब आपका हिंदुस्तान इस्टील के अंतरगत ही आत ए घीक बिश्चे सरया लौह इस पात जो लिम्टेड है इसके अस्तापना जर्मनी के सहयोग से पी गई तो यह रांग है ठीक है तीसको जो है अपने हमेटाइट इसको के लिए हमेटाइट लौह याज की आप उर्ती जो नोमंडी की खानों से होती है यह आपका राइट है रांग आ कैसे हुई दुरगापुर की कैसे हूई ठीक है पुडिशा और आंद्रीक्रञब इस। इससे क्या बोला जाता है पिंडा पुंडीग ओडम या जूं जो क्या वह रहेगा इसे पुंडी कहते हैं अंद्राप्रदेश और ध्रॉड़ीचा में जो अस्थानांत्र catastr कि्रसी का मतलब समझ रहे होंगे आप लोग जो जुम किरसी एक प्रकार शयने की जो आध्यवासियों की द्वरा की जाने वाले अगरिकलचर होती जैसे अब यह जंगल है जंगलों के क्या करते हैं सब करेंगे यहाँ पर अग्रिकल्चर करेंगे इसको जब खतम हो जाएगी घृजाओ चमता यह क्या करेंगे दूसरी जगह जो ऐख जगलों को साफ करेंगे यहां पी पर यहां पर ट्रांसफर हुआ अगरिकल्चर इसले इसे अस्तनांतर नसील खिर्षी का आ गया अगला देखे 82 में इसमें दिया गया है फसल और किसमें दिया गया है कि जो यह फसल है इसे रिलेट करके कौन सी प्रजाती की किसम है यह मक्का है चावल है सरसो और चना है ठीक है इसमें आपका मक्का दिया गया है, तो मक्का में आपका जो माही धवल है, ये मक्का की किस्म हो गई, चावल की जो किस्म है, ये आपका डागर हो जाएगी, सरसो की जो किस्म है, ये आपका वर्धान है, और चना की जो है, ये एलो है, दोह देलो, इसमें आपका जो हो नेक्स्ट आजाए 83 राश्टी चावल अनसंदान कहां पर है तो चावल अनसंदान जो यह आपका कटक में है और भारत का जो देशांत्री विस्तार है यह कितना अलगभग 31 डिगरी 29 डिगरी 27 है यह फिर 28 है इसमें देखिए आपका यह लगभग 29 है यह आपका 67 डिगरी आठ मिनट है यह 97 आपका 25 है इसी का आप डिफरेंट निकाल लेंगे तो यह आपका अलमोस्ट 23 है 29 आएगा और यही जो है इनका देशांत्री विस्तार होता है 66 डिगरी 8 डिगरी 4 मिनट से 37 डिगरी 6 मिनट है यह आपका 66 डिफरेंट निकाल लेंगे तो भी आपका लगभग 8 29 आएगा ठीके करकर रिका भारत में कितने राज्यों से होके गुजरती है तो इसमें कुछ नहीं देखना आपका 8 है और यह आप ध्यान लगएगा कौन से राज्य यह है अगला देखे कोपेन के जलवाय वर्गिक्रण के अनुसार एमडवलू जलवाय भारत के निमनांकित में से किस राज्यों से मिलती है या किन राज्यों में एमडवलू पाई जाएगी ठीक है एमडवलू यह आपका यह उसमें कड़िबंदी मानसूनी टा गोवा का दक्षडी भाग भारत का पश्मीतर और यह एक पिटर से नस्दीक भी है तिसलिए आपका एमडवलू हो जाएगा ठीक तो भारत का जो वर्गिकाण है कोपिन का थांसिट का यह जरूर आप देख लिजिएगा निम्नांकेत में से कौन सा युक में सुमेलित नहीं है खानिस दिया गया खाननचेतर कहां पे है बाक साइट में दिया गया काला हंडे पूरा पूटी यह आपका राइट है मैगनीज में बाला घाट और चिंदवाड़ा यह भी सही है टंगस्टन के लिए डिगाना और बंकुरा चेतर यह भी साइट है ताबा के लिए हुट्टी और रामगिरी यह आपका रांग गया एटी सीवन में ठीक है और एटी एट मे आपका काली हो गई तो सतलज और काली के बीच आपका कुमाई हमालय हो जाएगा काली और तिस्ता के बीच आपका जो है यह नेपाल हमालय हो जाएगा और तिस्ता और दियांग या दिवांग के बीच या ब्रहंपुत्र के बीच यह आपका जो हो जाएगा यह असम हमालय ह यह आपका हिमालय का प्रादेशिक विस्तार है तो यहां पर देखें आपसर में दे रखा कुमाई हिमालय तो सत्ला जो काली नदी के बीच ठीक है एटी एट का जो आपका सी हो जाएगा भारत में परचुर मात्रम पाया जाने वाला जो आयस्क है कौन सा है मोनाजाइट फ्ल से तटों पर पाया जाता है और थोरियमन में भारत फोरियम मोन के प्राक्षा करता से करते हुं इसी इस्तितिक तंत्र में कौन से दो घटक हैं तो पारितंत्र में आपका पादप और जनतु होते हैं पेड़ पौदे खरपतवार जैविक जैविक भूमिय और जल 91 में देखें बायोटीक और आप बायोटीक दोनों कंपोनेंट अपके एकोसिस्टम में पाय जाते हैं 36 गड़ आदिकांश वाहकी क्या विशेशता है क्या शन पर काली मस्टी पायाती है सबसे जञदा जो चत्रीच में अधिकांश बागों red soil पाये जाती है, और यह reds इसलिए होती है, तो यह इसमें iron की axides की अदिखता होती है, अगला देखे, राची पठार किसका उधान है, यह penny plant का है, यह uplifted penny plant का है, यह downward penny plant का है, अच्छुशा प्रारमभी penny plant का है, थीक है, penny plane, pine plane और pedi plane, pine plane की संकल्पना ती यह किसकी है यह क्रिक्मे की है Peni plane यह आपका Davies का है ठीक है और PDI plane किसका है यह आपका LC King का है यह ध्यान रकी का और pine-pine पैन जो है यह आपका Last Man का है ठीक तो यहाँ पे आपका यह Peeni plane के Types है ठीक है संप्राय मैदान के ये प्रकार है और राची का जो पठार है ये किस प्रकार के संप्राय मैदान का ये पेनी प्लेन का उधारण है तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा अफलिप्टेड पेनी प्लेन का ये एक्जामपल है ठीक है उत्तित पेनी प्लेन अगला देखिए 94 भारत में अधिक्तम जो दसकी जनसंख्या बरिजिदर रही है 21 से सबसे जादा 10 की बरिजिदर रही 61 से 71, 71 से 81 से 91 से 91 से 91 से 2001 में ठीक है 94 का जो राइट आंसर हो जाएगा 61 से 71 तक सबसे जादा 10 की बरिजिदर रही थी 2011 की जनगरना के नुसार बारत का नियूनतम जो नगरी कृत राज्ज है तो राइट आमसर यहां पे आपका हो जाएगा इमानचल प्रदेश सबसे मिनिमम नियूनतम नगरी कृत है 96 में देखिए कौन सा कदम सही नहीं है तीस्ता नदी जो है यह गंगा की सायक नदी है उकाई जो बात परियोजना है यह तापी नदी पे यह आपका राइट है दून जो है यह लंबी परोध घाटियां है यह सही है कोरो मंडल मैदान माला बार तटी मैदान से अधिक है क्योंकि पूर्वी जो घाट है यह भी आप समझ सकते हैं पस्टमी घाट से ज्यादा चोड़ा मैदान है ठीक यहां पे जो तीस्ता नदी है वो गंगा की सायक नदी नहीं है तो 96 आपका यह हो जाएगा तो ब्रहंपुत्र की यह हो जाएगी आगे देखिए 97 में भारती यह चाय का निलामी मूल्य तथा निर्याद 2000 से घट रहे हैं सन 2000 से जो चाय का निलामी किया जाता है निर्याद किया जाता है यह क्या इसमें कमी होती आ रही है तो यह आपका राइट है देखें दूसरा दिया है कारण कि भारत को बहुत से नए चाय उत्पादक देशों की परतिय स्पर्दा का सामना करना पड़ रहा है और इसी लिए जो है चाय का निलामी मूलय और निरयाद ये ठीक है तो ये और र आर इसमें दोनों साू है और आर प्रकिन में जो भारत की धार्जलिन ठी इसका मूली लग और डीड़ लाग रूपय किलो था, ठीक, नेक्ट यहां पर देखे, 98, निमलेके पत्तनों में से किसके पास प्राकृतिक पोताश्तर है नहीं है, ठीक है, नेचुरल पोर्ट जो है, किसमें नहीं है, यह नेचुरल पोर्ट कौन सा नहीं है, मुंबई है, कुच्ची है, चिन नह अधीप और मुंबई यह निचुरल में आता है, 99 में देखे, भारत में उसमें कड़बंदी, जो भारत है, यह आपका उसमें कड़बंदी चलवाई हो, वाले एरिया में यह आता है, तो यह आपका राइट है, ठीक है, कतन सही है, भारत जो आयन देखाओं के मद्दे है, यह आपका नहीं है, इसमें आपका रांग हो जाएगा, यह राइट है, और इस पूरे वीडियो का लास्ट प्रसंदेखें यहाँ पर, तो नंबर में, निमलिकित में से कौन सा यूग में, सुमेलित है, मद्द्प्रदेश, यह जंजातियों का दिया गया है, टूड़ा जंजाती है, ठीक है, तो टूड़ा आपका निलगिरी में पाए जाती है, राजस्तान में खरवार नहीं पाए जाती है, इसमें दिया गय प्रवाइट कर दिया है इसके अलामा देखिए यहां पे इसका पूरा प्रिदेयर प्रवाइट करादिया और ये कर दिया गयाDY है फिलिगे प्रवाइट है जो पूरा वीडियुओ यहां पर देख लीकारेख और आपको लगए कि यापके वह इूस्फूल तो अपने तक्सियर होती है इसके अलावा इसका पीडियाफ आपको जो है जो एप है हमारा वहां पे मिल जाएगा वहां पे मैं आड़ कर दूँगा और यदि आप यूजी सीनर्जी आ रहा आप असर्चन पोफेसर ठीक है या के भी पीजी टी पीजी टी अब निट का देखिए जो आपनोंका एक्जाम है यह जो होने वाला भी जल्द में ही ठीक है उसके लिए भी इसका इंपॉटन्ट ही है और दिसंबर का जो एक्जाम आपका होने वाला है उसके लिए भी आपका यहां पे बैचे जुपलब्द है उसको तो यहां पी इतना ही थाइंक्स परवाजिन